नमस्कार, स्वागत है आप सबका मेरे channel cook with Leela Khatri and Upasana Khatri पे। आज मैं आपके साथ बहुत ही टेस्टी और इजी continental डिश की Recipe शेयर करूंगी। आज मैं बनाऊंगी baked vegetable in white sauce. इसके लिए हमें चाहिए कुछ सब्जियां। आप अपने चॉइस की कोई भी वेजिटेबल ले सकते हैं। मैंने ली है mushroom, broccoli, sweet corn, गाजर, फ्रेंच बीन्स, फूल गोभी, हरी, लाल और पीली शिमला मिर्च और उबले हुए आलू। मैंने यहाँ ली है ब्लेंडेड cheese. इसमें चेडार और मोज़रेला cheese है। आप चाहे तो Processed cheese भी ले सकते हैं। और white sauce. White sauce की Recipe का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। आप white sauce की Recipe को लिंक पे क्लिक करके देख सकते हैं। Red chilli flakes, oregano या पिज़्ज़ा seasoning और butter. सबसे पहले हम सब्जियों को एक steamer में स्टीम देंगे। अगर आपके पास steamer ना हो तो आप एक बर्तन में पानी गर्म कर छेद वाले बर्तन में सब्जियों को इस तरह से स्टीम कर सकते हैं। हमें सब्जियों को हल्का सॉफ्ट करना है। मैंने सब्जियों को 10 मिनट तक स्टीम दी है। अब यह स्टीम होके सॉफ्ट हो चुकी है। अब एक baking dish में सारी सब्जियां को डालें। हम इसमें डालेंगे बॉइल्ड आलू, स्टीम करी हुई सब्जियां और तीनों शिमला मिर्च। शिमला मिर्च को हमें स्टीम नहीं करना है, कच्ची ही डालनी है। सब्जियां कितनी कलरफुल और सुंदर लग रही है। White sauce को सब्जियों पर अच्छे से डालें। White sauce को पूरे डिश में अच्छे से फैला दें।
spatula की सहायता से सब्जियों के बीच थोड़ी जगह बना लें ताकि white sauce अच्छे से स्प्रेड हो जाए। सबसे लास्ट में अपने पसंद की cheese से टॉपिंग करें। अब प्री हीटेड ओवन में 180 से 200 डिग्री पर 10 से 15 मिनट तक बेक करें। Baked vegetable in white sauce बनके तैयार है। आप चाहे तो इसे ऐसे भी सर्व कर सकते हैं, पर मैं इसको थोड़ी seasoning के साथ सर्व करना पसंद करती हूँ। थोड़े chilli flakes, oregano और butter. I hope आपको ये continental डिश और मेरा वीडियो पसंद आया होगा। मेरे इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे नई recipe के साथ। नमस्कार।